हरे कृष्णा दोस्तों आज हम सुनेंगे रमा एकादसी की ब्रत कथा तो चलिए शुरू करते हैं रमा एकादसी की ब्रत कथा युदि स्रीर ने पूचा जनार्दन मुझ पर आपका स्ने है अतह कृपा करके बतलाईए कि कार्तिक माक्स में कृष्ण पक्स में कौनसी एकादसी होती है भगवान श्री कृष्ण बोले राजन कार्तिक के कृष्ण पक्स में रमा नाम की विख्यात और परम कल्यान माई एकादसी होती है यहां परम उत्तम है और बड़े बड़े पापो को हरने वाली है पूर्वकाल में मुचुकुन नाम से विख्यात एक राजा हो चुके हैं जो भगवान स्रेविष्णों के भक्त और सत्य प्रतिन्य थे अपने राजे पर निशकंटक साशन करने वाले उन राजा के यहां नदियों में स्रेष्ट चंद्रभागा कन्या से रूप में उत्पन हुई राजा ने चंद्रसाइन कुमार शोभन के साथ उनका विवा कर दिया एक बार शोभन दसमी के दिन अपने ससूर के घर आये और उसी दिन समूझे नगर में पुर्ववत दिंडोरा पिटवाया गया कि एकादशी के दिन कोई भी दोजन न करे इसे सुनकर सोभन ने अपनी प्यारी पत्नी चंद्रवागा से कहा प्रिये अब मुझे इस समय क्या करना चाहिए इसकी सिक्षा दो चंद्रवागा बोली प्रभो मेरे पिता के घर पर एकादशी के दिन मनुश्य तो क्या कोई पालतु पशी आदी भी बोजन नहीं कर सकते प्राणनात यदि आप बोजन करेंगे तो आपकी बड़ी निंदा होगी इस प्रकार मन में विचार करके अपने चित्त को द्रण कीजिए शोभन ने कहा प्रिये तुमारा का न सकते है मैं भी उद्वास करूंगा देव का जैसा विदान है वैसा ही होगा भगवान स्रीकृष्ण कहते हैं इस प्रकार द्रण निश्य करके सोभन ने व्रत की नियम का पालन किया किन्तु सूर्यदय होते उनका प्राणांध हो गया राजा मुचुकृष्ण ने सोभन का राजोचिद्धा संसकार किया चंद्रभागा भी पती का पारलों की कर्म करके पिता के ही घर पर रहने लगी रूप्चेष्ट उधर शोभन इस व्रत की प्रभाव से मंद्राचल की शिखर पर बसे हुए परम रमणिय देवपूर को प्राप्त हुए वहां सोभन गृतिय कुबेर की धार्ती सोभा पानी लगे एक बार राजा मुचुकुन ने नगरवासी विख्याद ब्रामण सोम सर्वा तीर्थ क्यात्र की प्रसंग से गूमते हुए मंद्राचल परवत पर गए जहां उन्हें सोभन दिखाई दिये राजा के दामात को पाचान कर वे उनके समीब गए सोभन भी उसी समय द्रेज स्वेस्ट सोम सर्मा को आया हुआ देखकर सीद्रही आसन से उट खड़े हुए और उन्हें प्राणाम किया फिर क्रमश अपनी ससुर राजा मुचुकुन प्रियपत्नी चंद्रबागा तथा समस्त नगर का कुशलक्षेन पूछा सोम सर्मा ने कहा राजन वहां सब कुशल है आश्चर है ऐसा सुन्दर और विचितर नगर तो कहीं किसी ने भी नहीं देखा होगा बताओ तो सहीं आपको इस नगर की प्राप्ति कैसे हुई शोवन बोले द्विजेंद्र कार्तिक की कुरुष्ण पक्स में जो रमनान की एकादशी होती है उसी का व्रत करने से मुझे ऐसे नगर की प्राप्ति हुई है ब्रह्मन मैं श्रगदाहीन होकर इस उत्तम व्रत का अनुष्टान किया था इसलिए मैं ऐसा मांता हूँ कि यह नगर स्थाई नहीं है आप मुझुकुन की सुंदरी कन्या चंद्रभागा से यह सारा वृतान काईएगा शोगन की बात सुनकर ब्रह्मन मुझुकुन पूर में गए और वहां चंद्रभागा की सामने उन्होंने सारा वृतान का सुनाया सोम शर्मा बोले सुभे मैंने तुमारे पती को प्रत्यक्ष देखा इंद्रपुरी के समान उनके दुर्वर्ष नगर का भी अवलोगन किया किन्तु वह नगर अस्तीर है तुम उसको स्तीर बनाओ चंद्रभागा ने कहा ब्रह्मर्शे मेरे मन में पती के दर्शन की लालसा लगी हुई है आप मुझे वहाँ ले चलिए मैं अपने वरत के पुन्य से उस नगर को स्थीर बनाओंगी भगवान श्रेकुरुष न कहते हैं राजन चंद्रभागा की बात सुनकर सोम सर्मा उसके साथ ले चले उसको मंद्राचल परवत के निकट वाम देव मुनी के आश्रम पर गळे वहां रूशी के मंत्र की शक्ति तथा एकादसी सेवन के प्रभाव से चंद्रभागा का सरीर दिव्य हो गया तथा उसने दिव्य गती प्राप्त कर ली इसकी बाद वह पती के समेब गई अपनी प्रिय पत्नी को आया हुआ देखकर सोबन को बड़ी प्रशन अता हुई उन्होंने उसे बुला कर अपने वाम भाग में सिहासन पर बिठाया तदंतर चंद्रभागा ने अपने प्रिय तमसे या प्रिय वचन कहा नात मैं हित की बात कहती हूँ सुनिये जब मैं आट वर्शे अधिक उम्रकी हो गई तब से लेकर आज तक मेरे द्वारा किये हुए एकादसी वरत से जो पुन्य संचित हुआ है उसकी प्रभाव से या नगर कल्प के अंध तक स्थीर रहेगा तथा सब प्रकार के मनवांचित वैबव से सम्रुद्ध शाली रहेगा रूपशेस्ट इस प्रकार रमावरत के प्रभाव से चंद्रभागा, दीव्य भोग, दीव्य रूप और दीव्य आभरणों से विबूशित हो अपने पती के साथ मंद्राचल के शिखर पर बिहार करती है राजन मैं तुमारे समक्ष रमा नामक एकादशी का वणन किया है यह चिंतामणी तथा कामधेनू के समान सब मनोरतों को पूर्ण करने वाली है तो अवश्य आप भी सारे भगत जो ये कथा सुन रहे हैं वो सारे ये एकादशी कीजिएगा और पुन्य कर्म के भागी बनिएगा मेरी आप सबसे यह एक प्राठना है हरे क्रिश्ना